है। मकर राशि, मकर राशि वालों जून का महीना, ये महीना आपके लिए ज्यादा अच्छा साबित नहीं होने वाला है, इस बात को रखना है ध्यान। विशेषकर सभी क्षेत्रों में, चाहे हम स्वास्थ्य की बात करें, व्यवसाय की बात करें, छात्रों के लिए बात करें, इन तीनों ही क्षेत्रों में यहाँ पर ये काफी समस्याएं उत्पन्न करते हुए नजर आएगा। इसका एक ही मुख्य कारण बनेगा आपके फोकस का वीक होना, यानी आपके मन का भटकाव। मन का भटकाव सबसे बड़ा कारण बनेगा कि सभी क्षेत्रों में आपको असफलता यहां देखने को मिलेगी, चाहे वो आर्थिक मामलों में बात करें, यात्रा संबंधित बात करें, आपकी एजुकेशन से रिलेटेड बात करें, इन सभी क्षेत्रों में आपके मन का भटकाव ही यहाँ पे कारण बनने वाला है आपकी असफलता का, आपके जीवन में निराशा का। अगर आप अपने फोकस को बढ़ाकर चलने की कोशिश करते हैं तो ही आपका ये महीना जो है वो अच्छा जा सकता है। अदरवाइज आपको बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो फेस करनी पड़ेगी इस महीने में। यूं समझ लीजिए पूरे साल का सबसे खराब महीना जाने वाला है ये आपके लिए। यहां पर मित्रों के साथ में टकरार देखने को मिलेगी, वही आपके अपने जो हैं वही आपके विरोधी बनते हुए नजर आएंगे। कार्य क्षेत्र में आपको काफी कंपटीशन का फायदा करना पड़ेगा, बहुत ज्यादा यहां पर कंपटीशन आपके लिए देखने को मिलेगा, जिसे हम दूसरे वर्ड में कहें कट थ्रोट कंपटीशन, कार्य क्षेत्र के अंतर्गत खुद को साबित करने के लिए। अविवाहित व्यक्तियों के लिए यहाँ पर विवाह संबंधित वार्ताएं चलते चलते रुकती हुई नजर आएंगी। तो किसी भी क्षेत्र में हम बात करें जीवन की, हर पहलू में ये महीना आपके लिए काफी नकारात्मक फल देने वाला है। शुभ खाली यहाँ पर इतना देखने को मिलेगा कि आप जो है वह हार नहीं मानेंगे, जो कि आपके लिए प्लस पॉइंट रहेगा। हार नहीं मानना, कोशिश करना कि जो भी सिचुएशंस चल रही हैं उसमें कैसे हम परिवर्तन करें। यही एक तरीका है जिससे आप इस माह को शुभ बना सकते हैं।